दोस्तों जैसा कि आपने वीडियो के थम्नेल पे देखा है कि तीन इजी स्टेप और एक मिनिट पे आप अपना नया पावर सप्लाई सिलेट कर पाएंगे पावर सप्लाई यानि की पी एस यू या फिर एसम पिस जो भी आप कहना चाहिए चलिए आज हम लोग किसी के वरे में डिसकस करते हैं हला कि मैंने एक ऐसा ही वीडियो पहले अपलोड करके रखा था लेकिन वो वीडियो मुझे ठीक ठाक नहीं लगा तो चलिए ये रिवाइस अडिशन है सेप आप अट सेप आप लोगे के लिए मैं हूँ एंडी और आप देख रहे हैं टेक्नोफाइल चलिए आज का वीडियो हम लोग शूड करते हैं चलिए देख लेते हैं पहला स्टेप क्या है सबसे पहले गूगल में जाके आपको टाइप करना पड़ेगा PC What Calculator बस PC What Calculator और कुछ नहीं टाइप करना पड़ेगा आपको बस PC What Calculator लिखके सर्च दबाना पड़ेगा उसके बाद सर्च रिजल्ट पे कूलार मस्टर की तरफ से जो पहला रिजल्ट आएगा उस पे आपको क्लिक करना पड़ेगा और इसी के साथ आपका पहला step complete हो जाएगा चलिए दूसरी step के और बढ़ते हैं तो यहाँ पर दूसरा step जो है दूसरा step पे आपको ऐक ऐसा page दिख जाएगा जहाँ पर आपको देख जाएगा बहुत सरा option जहां पर आप enter कर सकते हैं आपके पास कौनसा प्रोसेसर है मतलब आप PC, फिर पके पास टो सकते हैं और उसके साथ माइनिंग करते हैं तब भी आप पर एंटर करके देख सकते हैं कि आपका PC कितना व्रकाट प्रोसेसर कर रहा है reference के लिए मैं यहाँ पर एक filled up form आपको दिखाना हूँ और ऐसे ही आपको fill करना परेगा fill करने के बाद आपको सिर्फ दबाना होगा calculate के उपर तो चलिए इसे के साथ हमारा दूसरा step भी compete हो गया है चलिए हम लोग बढ़े दें तीसरे step की ओर तो यहाँ पर जो तीसरे step आगया है तीसरे step पर जो calculate बतन को दबाने के बाद ही आपके पास result चलाएगा पहला result आएगा आपका कितना watt consume हो रहा है दूसरा result आएगा minimum आपको कितने watt के power supply के साथ जाना चाहिए और तीसरा result आएगा cooler master की तरफ से एक recommended power supply तो मेरा यहाँ पर कहना यह है कि आपका चितना watt consume हो रहा है उसको आप 2 से multiply कर देजे मान लीजे आपका total consume हो रहा है 250 watt अगर इसको आप multiply कर देते हैं दो के साथ तो यहाँ पर निकल के आता है 500 watt तो मैं यहाँ पर कहना चाहता हूँ कि आपको 500 watt का power supply लेना चाहिए हम लोग जब 500 watt का power supply लगाएंगे तब क्या total 500 draw होगा जी बिलकुल नहीं यहाँ पर draw होगा सिर्फ और सिर्फ उतना watt जितना watt आपको चाहिए और उसके साथ साथ कुछ efficiency rating आता है जैसे कि 80 plus certification अगर आपके पास कुछ 80 plus certified PSU या फिर power supply या फिर SMPS हुआ तो वहाँ पर बहुत कम power draw होगा चलिए एक example ले लेते हैं वहाँ पर बहुत सारे 80 plus certification होता है जहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सबसे कम के मात में standard 80 plus certification और उसके बाद आएगा 80 plus bronze, gold, silver, platinum, titanium बहुत सारे और उसके price भी बहुत उचे होते हैं अभी के लिए हम लोग standard 80 plus का example ले लेते हैं और अगर आपको दूसरा certification के बारे में भी जाना है तो उपर आई बटन पर आपको वीडियो मिल जाएगा उसको आप देख सकते हैं तो यहाँ पर होता क्या है हर एक PSU तीन तरह के load पे काम करने के लिए design किया जाता है पहला होता है 20% load दूसरा होता है 50% load और तीसरा होता है 100% load तो यहाँ पे 500W का power supply अगर सिलेक करते हैं तो 500W का power supply का 20% होता है 100W 50% होता है 250W और 100% होता है पूरा का पूरा 500W तो यह watt represent मतलब यह percentage of watt रिप्रेजन करता है आपके system को कितना चाहिए मान लिजेब आपको चाहिए 100W तो अभी अगर आप 100W power supply किसी standard 80 plus certified PSU से लेते हैं जिसके उपर लिखा हुआ है 500W का यह power supply है तो वहाँ पे आपको total consume होगा 125W यह 125W कैसे आया क्योंकि 80 plus का मतलब यह होता है कि हर हालात पे हर हालात मतलब 20%, 50%, 100% load पे वहाँ पे 80% आपको efficiency देखने को मिलेगा इसका मतलब यह होता है अगर 125 अगर total watt consume होता है उसका 80% आपको मिलेगा जो की जाता है 100 इसके साथ अगर 50% load पे जाते हैं मतलब अगर आपका total requirement है 250 watt तो वहाँ पे आपका PSU consume करेगा सिर्फ और सिर्फ 3TW अगर आपका PSU total 500 watt आउटपुट दे रहा है तो वहाँ पे input लेगा 625 watt मुझे उमीद है कि आप यह 80% बाला funda समझ चुके हैं तो इसी के साथ अगर आप 80 plus bronze, silver, gold, platinum, titanium लेते हैं तो वहाँ पे देखने को मिलता है कि 50% जो load है वहाँ पे करिब-करिब 96% अगर efficient हुआ तो 20% पे वहाँ पे 90% efficient होता है और 100% पे वहाँ पे 90% efficient होता है मतलब ऐसा एक figure निकल के आता है यह titanium का एक example है तो यहाँ पे आप जो देख रहे हैं 50% में सबसे ज्यादा efficient होता है हमारा PSU दूसरे अगर हम लोग bronze की बात करें तो भी वहाँ पे 50% पे ज्यादा efficiency देखने को मिलता है तो इसका मतलब क्या हुआ अगर हम लोग किसी भी power supply को 50% load पे चला है तो वहाँ पे सबसे ज्यादा electricity पे बचट देखने को मिलेगा तो electricity पे अगर आप बचट चाहते हैं तो यहाँ पे आप 80 plus certification के साथ जाएए अगर आप 80 plus certification के साथ नहीं जाना चाहते हैं तो आप cheap power supply के साथ जा सकते हैं लेकिन मेरा recommendation cheap power supply नहीं होगा अभी बोलेंगे क्यों नहीं होगा चलिया आप लोगे के साथ एक छोटा सा experience मैं share करता हूँ तो जब हम लोग i3 6 generation के साथ कुछ PC build करने बाले थें तो वहाँ पे हमने 450 watt का cheap power supply ले लिया तो यह 450 watt का cheap power supply लेने के बाद हम लोग देखें कि हमारा तो total watt consume करीब करीब 100 watt पे ही हो जाएगा तो यह power supply हमारे लिए ठीक है और इसका price था सिर्फ और सिर्फ 600 रुपए और 600 रुपए में और कौन देगा भाई 450 watt का power supply with one year warranty चीप बाला है फिर भी उस पे warranty आता है चलिए यह बाला power supply लगाने के बाद सिर्फ और सिर्फ हमारा मेशीन हपते भर चला और उसके बाद power supply में short circuit हो गया तो power supply replace करने के लिए हम लोग दे दिये और local store से हम लोग यह power supply ले थे तो local store से कुछ दोस्ती बगर था मतलब ऐसा ही कुछ था तो वहां से कुछ benefit हमें मिलता था benefit यानि कि अगर कुछ problem हो जा जैसी कि ऐसा problem हो गया तो उसने क्या किया 450 watt बाला power supply हमसे ले लिया और हमको एक नया power supply दे दिया without any obligation क्योंकि हम उसको customer देते हैं इसलिए ऐसा कुछ facility हमें provided है और उसके साथ साथ वो लोग हमें discount भी देते हैं चीज़ों के ऊपर तो उनसे फिर 450 watt का सेम चीप बाला power supply हम लोग ले के आए लेकिन ये बाला power supply भी जैदा दिन तक नहीं चला फिर ये बाला power supply भी हपता दो चला और उसके बाद बस उस पे भी कुछ flash हुआ बस गया उसके बाद जो पहला बाला power supply हमने दिये थे तो उसका एक replacement आया था replacement में हमें एक premium power supply मिला मतलब 80 plus certification बाला मिला कैसे मिला क्यों मिला ये मैं नहीं जानता लेकिन हमें मिल गया मिलने के बाद हमने उसका हमारे PC में लगाया PC में लगाने के बाद अभी तक हमारा PC बहुत ही अच्छे से चल रहा है आज भी कोई issue power supply को लेके नहीं है लेकिन वही दूसरी तरप में 450W बले वही power supply दूसरे एक machine पर यूज़ करना हूँ जहापे 65W का एक CPU है और उसके साथ GTX 1050 Ti OC Edition को लगा के overclock भी किया गया है बहुत सारा time game भी किया गया है तीन साल हो गया है वो पावला power supply लेकिन उसके साथ कोई भी गरवन नहीं देखने को मिला है मैं आपको कम के मत बला power supply क्यों नहीं recommend कर रहा हूँ उसका कारण यह है कि अगर आपका power supply किसी कारण खराब हो पे एक number वहाँ पे 80 plus certification नहीं होता है उसका efficiency rating कितना है वो भी मुझे मालूम नहीं उसका efficiency rating 60% भी हो सकता है power supply लेने के बाद आपको बिजली में बहुत पैसा देना पड़ेगा तो इसी चीज को eliminate करने के लिए मैं आप आपको बोल रहा हूँ कि आप 80 plus certification के साथ जाई है वो आपके लिए best उपाय होगा लेकिन यहाँ पे और एक problem है market में दो तरह के power supply होता है एक होता है constant supply दूसरा नंबर होता है peak supply यह जो constant power supply है इसका हम लोग example ऐसे ले सकते हैं कि अगर यहाँ पे लिखा है 450 watt का power supply तो इसका output जो है वो हर बग्द हर condition में 450 ही रहना चाहिए उससे ज्यादा यह output दे सकता है ना भी देख सकता है लेकिन उसका output कभी भी किसी भी situation में fluctuate करने के बावजूद 450 से नीचे नहीं जाना चाहिए इसका मतलब क्या हुआ अगर वहाँ पे constant supply 450 watt है हम वहाँ से 500 भी draw कर सकते हैं लेकिन safety reasons के लिए नहीं करना चाहिए लेकिन वही पे दूसरा एक power supply होता है जिसका है जो होता है peak supply, peak supply मतलब उसके उपर 450 watt का level chip का हुआ होता है लेकिन वह बाला power supply maximum 450 watt supply दे सकता है लेकिन fluctuate करने के बाद यह नीचे कितना जाएगा हमें भी मालूम नहीं है ऐसा भी हो सकता है fluctuate करते time यह minimum supply किसी एक time 300 watt दे रहा है तो यहाँ पर मुद्दाबात यह निकल के आया है कि आपको यह जो peak बला power supply है, peak supply बला power supply इसको लेना नहीं चाहिए, आपको हर वग constant power supply ही लेना चाहिए, constant supply बला power supply ठीक है न? और इसके साथ मुझे उमिध है कि आपको total power supply का funder समझ में आ गया है और इसके साथ मैं यह कहना चाहता हूं कि अगर आपके पास अभी भी कोई सवाल है पावर सप्ले के उपर तो नीचे कॉमेंट करना मद बुलिएगा अगर आप कॉमेंट नहीं करना चाहते हैं हमारा फेस्बुक पेज है पेस्बुक पे जाके एड़ दिरेट टेक्नो फाइल इंडिया लेक के सर्च पेज में पहुंच जाएंगे और वही पे आप एक परसोनल मैसेज भी हमें डाल सकते हैं और आपको आपका रिपलाई बहुत जल्द मिल जाएगा और इसके साथ मैं लेना चाहता हूं बिदा और बहुत दिनों बाद मैं कहने बाला हूं कि सपोर्ट, सेर, सब्सक्राइब क